जय माँ विंध्यवासिनी। आज हम सभी भगवान दत्तात्रेय के जयंती पे और हर बृहस्पतिवार के दिन भी अगर चाहें तो किस प्रकार से उनके निमित्त दीपदान की विधि करने है उसे देखेंगे। यह उनका भव्य सा चौकी सजा दिया गया है। देखिए, दो दीपक हैं, फल हैं, मिठाई आदि भोग, उनका श्रृंगार आदि आप कर सकते हैं। इस प्रकार से आप तैयारी कर सकते हैं। आप चाहें तो षोडशोपचार या पंचोपचार पूजन भी विधि विधान से अभिषेक आदि भी कर सकते हैं। यहाँ संक्षिप्त और सरल विधि ताकि कोई भी इस प्रकार से कर सके। आप अपने अनुसार उनका आरंभिक पूजन क्रम आदि कर लीजिएगा। तो इस तरीके से पहले चौकी सजा देनी है तथा दीपक हमें 25 लेने हैं। एक कर्म साक्षी दीपक रहेगा पहले और 24 दीपक जो है त्रिकोण बनाना है। दो तीन नारियल है जिसमें से हम छः दीपक नारियल का बनाएंगे। कैसे वो आगे देखेंगे। रोई कलावा फूल और ये जो दोना है इसके अंदर जो है ये पलाश के पत्ते का कटोरे, इसमें हम दीपक को रखेंगे। चावल, रोली, हल्दी आदि सभी सामग्री ये हमें ले लेनी है। अब इस प्रकार से पूरे चौकी को सजाने के पश्चात अब हम आगे का कार्य शुरू करेंगे। ये सभी सामग्री आपके पास एक साथ उपस्थित पहले कर लीजिए, ये लिख लीजिएगा। दीपक में देखिए पीले रंग से थोड़ा सा हल्दी से या फिर आप अष्टगंध से उनका तिलक करके पीले रंग से कर दें। जोड़े में बाती रहेगी सभी दीपक में एक साथ, आप इस बात का ध्यान रखेंगे। और नारियल का जो दीपक रहेगा उसमें एक सौ आठ कलावे की बाती रहेगी, वो आगे दिखा देंगे किस प्रकार से करना है। इसके पश्चात आप भूमि पर जो है इस तरीके से, चूँकि दीपक को कभी ज़मीन पे, धरती पे सीधे नहीं रखा जाता है, तो पुष्प, हल्दी आदि छिड़क करके ऐसे आप एक चौकोर आयताकार स्थान बना लीजिएगा और इसी के ऊपर में आपको सब सजाना है। यह देखिए, नारियल को दो दो टुकड़े में करके काट करके और उसे रोली और अष्टगंध से अच्छे से तिलक आदि कर दिया गया है और उस कटोरे में रख दिया गया है। तो इस प्रकार से आप दीपक बना के तैयार करेंगे। ये भगवान दत्तात्रेय के नाम से दीपक प्रज्वलित होगा। ये भग, माँ भगवती अनघा लक्ष्मी के नाम से, यह कुल देवी के नाम से या कुल की जो शक्ति होंगी प्रमुख रूप से, तथा यहाँ महर्षि अत्रि और माँ अनुसुईया के नाम से पीछे के दो दीपक प्रज्वलित होंगे। तो इस तरीके से यह पांच दीपक और एक दीपक और लगेगा, वो बताएंगे कुल भैरव के नाम से किस तरफ। यहाँ पर आपको एक कुल भैरव का स्थान बनाना है। ये भगवान दत्तात्रेय के दाहिनी ओर, आपके बाईं ओर रहेंगे। इस तरीके से पांच जगह स्थान बना लीजिएगा, लाल रोली से नीचे पीला और उस पर एक दीपक। ये कुल भैरव के नाम का आप ज्योति यहाँ प्रज्वलित करेंगे नारियल के दीपक में। तो इस तरीके से यह आरंभिक मंडल जो है दीप मंडल, दीपदान के निमित्त पूरा बन करके व्यवस्थित हो चुका है। अब इसके पश्चात हम आगे का भाग देखेंगे। ये 108 कैसे, तो ये देखिए, ये जो कलावा है इसको हम जब निकाल के देखेंगे तो इसमें तीन धागे हैं। तो लगभग 36 कलावों को जब हम आपस में मिला देंगे तो वह 108 हो जाएगा। आप ध्यान दीजिएगा, अगर इसमें चार धागे निकल के आए तो आपको कम करना रहेगा। तो अपने अनुसार गणना करके आप इस तरीके से कलावे को मोड़ मोड़ करके, अब जैसे इसमें तीन था तो हम छत्तीस बार ऐसे लपेटेंगे तो 108 बन जाएगा और उसको लगभग चार उंगली के बराबर या उससे अधिक मात्रा में लंबाई में करके काट काट करके जो छः दीपक हम नारियल के बनाए हैं उसमें लगा लेंगे। दीपदान की विधि जो दीपावली वाली है उसमें भी हम लोगों ने इस प्रकार से पाँच दीप प्रज्वलित किए थे और दत्तात्रेय भगवान के विधान में भी हम अवश्य करेंगे। देखिए यह पूरा त्रिकोण, ये जो त्रिकोण बना है उसे भी ध्यान दीजिएगा। जो त्रिकोण में दीपक लगे हैं त्रिभुज के आकार में, तो प्रत्येक उनके एक एक तरफ में आठ आठ दीपक लगे हैं, तो आठ इंटू तीन करेंगे तो चौबीस हो जाएगा। तो इस तरीके से चौबीस दीपकों का त्रिकोण बन गया। मध्य में प्रमुख देवताओं का दीपदान हो गया, बाहर में कुल भैरव के निमित्त का दीपक हो गया। और उसके पश्चात हम हल्दी, रोली और चावल के पाउडर से सुंदर सा बना करके ग्यारह ठो स्थान बना दिए हैं। इसका पूजन होता है, हालांकि यहाँ पर वह पूजन विधान जो ग्यारह स्थान ग्यारह रुद्रों का है वो हम नहीं उतना क्लिष्ट करना चाहते हैं। तो सामान्य जो है इस तरीके से आप पूरा मंडल सजा लीजिए। ये है कर्म साक्षी दीपक। आपके दाहिनी ओर या फिर अग्नि कोण में पुष्प के ऊपर में एक दीप आप रखेंगे, ये आपका कर्म साक्षी दीपक। दूसरी ओर आप हल्दी के ऊपर में एक खप्पर जैसा पात्र रखें, इसको तिलक आदि करें। इसमें आपको भगवान की आरती के लिए तथा उनके निमित्त सभी सामग्री रखनी है प्रज्वलित करने के लिए, अग्नि प्रज्वलन के लिए। तो ऐसे खप्पर को सजाएंगे, तत्पात तत्पश्चात उसमें आप लौंग डालेंगे। लौंग लगभग सत्ताईस आपको फूल वाले लौंग डालने हैं, कम से कम ग्यारह इलायची इसमें डालनी है और फिर कपूर डालना है। कपूर आप यथाशक्ति इसमें डाल सकते हैं। अब जो दीपक हैं, नारियल के दीपक, और उनमें आप कलावे डाले हैं तथा उसमें आप अपने इच्छा शक्ति अनुसार तिल का तेल, सरसों का तेल या फिर घी डाल सकते हैं। तथा बाती के ऊपर देखिए हम थोड़ा थोड़ा सा कपूर भी रख दिए हैं ताकि प्रज्वलित करने में आसानी हो। अब कर्म साक्षी दीपक हम प्रज्वलित कर रहे हैं। कर्म साक्षी दीपक सबसे प्रथम हम प्रज्वलित करके तत्पश्चात हम जो है आगे का विधान करेंगे। अब आगे का विधान क्या होगा? आसन पे आप बैठ चुके हैं, कर्म साक्षी दीप प्रज्वलित हो चुका है। अब आप सर्वप्रथम जो है जल को भी मंत्रित करना, जो पूरा षटकर्म का आरंभिक विधान होता है, पवित्रीकरण आदि, वह करना है। अपने आसन पर बैठ के आप आचमन करेंगे, फिर आप कुशा की पावित्री धारण करेंगे, तत्पश्चात शरीर को पवित्र करने का मंत्र पढ़ेंगे, फिर कुशा की पावित्री को धारण करेंगे। उसके पश्चात जो है आप जा कर के शिखाबंधन, भूमि, आसन भूमि मंत्र आदि जो पूरी प्रक्रिया होती है उसे करेंगे और यह प्रक्रिया करने के पश्चात आप स्वस्ति वाचन करेंगे। आरंभिक प्रक्रिया जो है वो अपने अनुसार आप कर लें, शुद्धिकरण आदि करने की। तत्पश्चात आप गणपति जी का स्मरण करेंगे, कुल देवी देवता, स्थान देवी देवता का स्मरण करके पुष्प समर्पित करेंगे। या स्वस्ति वाचन आता हो तो आप वह करेंगे, उसमें सभी का स्मरण हो जाता है।
इसके पश्चात आप संकल्प करेंगे। संकल्प में नाम, गोत्र, स्थान आदि उच्चारण करके जो विधान विधान होता है संकल्प करने का, वह करके आप यह बोलेंगे कि हमारे कुल पितरों की प्रसन्नता, कुल देवी देवताओं की प्रसन्नता के निमित्त भगवान दत्तात्रेय, माँ भगवती अनघा लक्ष्मी, भगवान ऋषि अत्रि तथा माता अनुसुईया, आप सभी की प्रसन्नता के निमित्त, सभी रिद्धि सिद्धियों की प्रसन्नता के निमित्त इस दिन हम, आज के दिन हम दीपदान करने का संकल्प ले रहे हैं। भगवान दत्त, आप प्रसन्न हो तथा हम पर और हमारे परिवार पर पूर्ण कृपा करें। इसके पश्चात आप दीप प्रज्वलित करेंगे। भगवान दत्तात्रेय के समक्ष दो दीपक रखे हैं, ये दोनों दीपक जरूर घी का होना चाहिए। जो प्रथम दीपक प्रज्वलित होगा वो गणपति सहित समस्त देवी देवताओं के नाम से, और दूसरा दीपक जो प्रज्वलित होगा वो आपकी कुल शक्ति के निमित्त। ये दोनों घी के दीपक होने चाहिए। इसके पश्चात आप कुल भैरव का दीपक प्रथम प्रज्वलित करेंगे। यहाँ पर नारियल का दीपक सबसे पहले कुल भैरव का प्रज्वलित हो जाएगा। कुल भैरव का दीप प्रज्वलित जब हो गया, तत्पश्चात अब आप जो है आगे के दीप, जितने 24 दीपक जो हैं वो अपने दाहिनी ओर से, यानी कि क्लॉकवाइज जैसे हम लोग बोलते हैं, उस तरीके से दाहिने से बाएं की ओर एक एक करके सभी दीप को प्रज्वलित करते जाएंगे। जब तक आप दीप प्रज्वलित कर रहे हैं, आप देव दीक्षा विधान अगर कर रहे हो भगवान दत्तात्रेय का, उसमें भी यह विधि कर सकते हैं। दीपदान की बहुत महिमा है। भगवान कुबेर जो हैं, गुणनिधि का चरित्र आप पढ़ेंगे शिव महापुराण में, तो कहा गया है कि मात्र दीपदान करके शिव मंदिर में उनको कुबेर की पदवी मिल गई थी। सभी देवी देवता दीपदान से बड़ी प्रसन्न होते हैं। तो हर हमारे पुराणों में प्रत्येक देवता का और तंत्र शास्त्र में भी हर देवता का अलग अलग विधान है। यह जो विधान है, इस विधान से आपके कुल के देवी देवता, कुल के पितृ के सहित आपका कोई ऋषि दोष हो तो यहाँ पर भगवान अत्रि मानसूया कृपा से वह दोष का भी शमन हो जाएगा। कुल की शक्तियों का कुछ दोष हो वो भी शमन होगा, उनकी कृपा मिलेगी। और भगवान दत्त तथा माँ अनघा लक्ष्मी तो आपको धन दान ऐश्वर्य समस्त विपत्तियों से मुक्त करेंगे। तो इसलिए यह दीपदान आप सभी को जरूर करना चाहिए। आप चाहें तो यह बृहस्पतिवार के दिन भी कर सकते हैं, प्रत्येक सप्ताह में या पूर्णिमा के दिन कर सकते हैं, या आप यह तो जरूरी करें साल में एक बार मार्गशीर्ष पूर्णिमा को, जो भगवान दत्तात्रेय की जयंती है। अब सबसे पहला दीपक नारियल का प्रज्वलित हो रहा है, यह जो है भगवान दत्तात्रेय के स्मरण करते हुए। और जब भी आप दीप प्रज्वलन करें तो भगवान का स्मरण करें। माँ अनघा लक्ष्मी के नाम से दीप प्रज्वलित हुआ। अब महर्षि अत्रि जो भगवान दत्त के पिता माने गए हैं उनके नाम से, तत्पश्चात अब जो है भगवती अनुसुईया और बीच में जो है कुल देवी के नाम से। तो इस प्रकार से यह समस्त दीपों का प्रज्वलन यहाँ पर हो चुका है। दीप प्रज्वलन जब समस्त हो जाता है और यह पूरा दीप प्रज्वलन की विधि में जो बाकी के दीपक थे उन सभी का प्रज्वलन जब करेंगे उस समय में आप या तो दीप प्रज्वलन मंत्र अथवा भगवान दत्तात्रेय का स्मरण अवश्य करें। उनका स्मरण करते हुए, क्योंकि वो समस्त गुरुओं के गुरु हैं, महागुरु हैं, कौल वैष्णव शैव हर संप्रदाय के वो आदि गुरु हैं, नाथ परंपरा के आदि गुरु हैं। देखिए कितना भव्य और दिव्य लग रहा है दीपदान विधि। भगवान दत्तात्रेय को ऐसे भी स्मृतगामिता कहा गया है, यानी कि स्मरण करने मात्र से आ जाते हैं।
और यहाँ तो आप इतनी भव्यता के साथ उनका इतना दीप प्रज्वलन करके आह्वान कर रहे हैं, सौ प्रतिशत भगवान दत्तात्रेय जो हैं अपनी पूर्ण शक्तियों के साथ आपके स्थान पर जिस समय आप यह विधि करेंगे अवश्य उपस्थित होंगे। इसलिए उनकी उस अलौकिकता को, उनकी उस दिव्यता को अपने भीतर आत्मसात करने के लिए हमारे आभा मंडल में उनकी सत्ता उनकी सत्ता उपस्थित हो जाए, उनकी दिव्य ऊर्जा उपस्थित हो जाए, उसके निमित्त इस प्रकार से सुंदर से सजा के आप इससे भी सुंदर कर सकते हैं। हम लोगों को तो उतनी अच्छी अधिक सजावट नहीं आती है पुरुषों को विशेष करके, लेकिन घर में अगर माताएं बहनें वो कर रही हों तो और भी सुंदर होता है। जब यह विधान हो जाए, जब तक दीप प्रज्वलित होते रहे तब तक आप उनका पाठ कर सकते हैं। तत्पश्चात आप आरती करेंगे। इस तरीके से खप्पर में कपूर को जला करके पहले उसमें तीन बार आचमनी से जल गिराना है, फिर पांच बार भगवान की आरती उतारिए, कम से कम ज़्यादा गर्म ना हो उससे पहले ही आरती को फिर आप नीचे रखेंगे। जब तक दीपक जल रहा है तब तक आप दत्तात्रेय भगवान के एकाक्षरी मंत्र, उनका माला मंत्र, उनका बारह नाम, वज्र पंजर कवच आदि जो भी आप इनके निमित्त पढ़ना चाहें, जप करना चाहें, जप कर सकते हैं। बाद में आपको आरती उतारनी है, जब दीप बुझने लगे तब यह काम जरूर करना है, नहीं कि तुरंत तुरंत सब कुछ कर दिए। यहाँ तो हम दिखाने के लिए यह पूरा विधि कर रहे हैं कि कैसे आपको करना चाहिए। हमारा विधि विधान और भी इससे भगवती कृपा से और अच्छा होता है, वो थोड़ा क्लिष्ट हो जाएगा, लेकिन इस विधान से भी आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप करने के पश्चात भगवान को नैवेद्य भोग आदि के पास तीन बार या पांच बार जो है जल समर्पित करेंगे। अन्नपूर्ण सदापूर्णे या प्राणाय वानाय स्वाहा अगर आपको मंत्र आता है तो उस प्रकार से जितना सरलतम से हो सके समर्पण के साथ, पूरे भाव के साथ भगवान दत्त का इस प्रकार से आप पूजन करें। भगवान दत्त की महिमा अनंत है, हर गुरुओं के गुरु हैं। बृहस्पतिवार के दिन इनका पूजन, सेवा, इनका स्मरण जो कोई भी विशेष करके करता है तो इनकी कृपा अवश्य ही प्राप्त होती है, ऋण से मुक्ति मिलती है, धन से संबंधित सभी परेशानियां दूर होती हैं। तत्पश्चात अंत में जो है पुष्पांजलि करेंगे, हाथ में पुष्प लेके यह जरूर करना है। जिस भी प्रकार से आपको पुष्पांजलि मंत्र आता हो तो ठीक है, नहीं तो उनका स्मरण करते हुए कि प्रभु आपके चरणों में हम पुष्पांजलि समर्पित कर रहे हैं, कृपया हमारे इस मानसिक भावुक पुष्पांजलि को आप स्वीकार करें, हम पे प्रसन्न हो और हमारा कल्याण करें। ऐसा कह के आप भगवान को पुष्पांजलि अर्पित करें। तत्पश्चात आप समर्पण कर देंगे। जब पूरा दीपक सारा बुझ जाए, सब जल के पूरा पूर्ण हो जाए, तत्पश्चात आपको ठंडा करना है। एक बाल्टी में जल लेकर के सभी सामग्रियों को पहले इसमें डालेंगे और जब इसमें डाल देंगे तब कहीं किसी गमले में या किसी अच्छे स्थान पर फिर उनको विसर्जन करेंगे। नदी में विसर्जन कर सकते हैं, पैर नहीं लगना चाहिए, ऐसी जगह में रखना है। तो आशा करते हैं कि भगवान दत्तात्रेय के इस पूरे विधि विधान से आप सभी लाभ उठाएंगे और अवश्य ही आप यह दीपदान विधि करके अपना और अपने परिवार का कल्याण करेंगे। ऋण दोष के निमित्त एक दीपक अलग से अवश्य ही भगवान दत्त के नाम से प्रज्वलित कीजिएगा कि जिनसे हमने यह सीखा उनका भी आप कल्याण करें। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। साथ बने रहें, आगे चलते रहें। जय मां विंध्यवासिनी। आज हम सभी भगवान दत्तात्रेय के जयंती।